अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे होम bakers, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए अपने किचन में बनाऊंगी chocolate cupcakes, वो भी एक कढ़ाई में। और कोई मसला नहीं है अगर आप लोगों के पास पेपर कप्स या फिर कप केक लाइनर ना हो। मैं आज आप लोगों को ग्लास में भी cupcake बना के दिखाऊंगी एक बहुत ही आसान तरीके के साथ, और Buttercream भी बनाऊंगी बहुत ही यम्मी सी। तो अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और साथ में घंटी का निशान भी ज़रूर से दबा लीजिएगा। तो मेरे प्यारे bakers, सबसे पहले हम लोग एक कढ़ाई को बिल्कुल लो फ्लेम पे रखेंगे और इसके अंदर एक स्टैंड रख देंगे। अब हम इसको कवर कर लेंगे और कढ़ाई को लो फ्लेम यानी कि धीमी आंच पे प्री हीट होने के लिए छोड़ देंगे। याद रहे कि फ्लेम जो है वो लो ही होना चाहिए। अब हम ग्रीसिंग कर लेंगे। ये सेकंड स्टेप है। जो भी पैन जिसमें आप बेकिंग की चीज़ बना रहे हैं उसको पहले से ही रेडी करके रखना चाहिए कि जैसे ही हमारा इंग्रेडिएंट्स सब आपस में मिक्स हो तो हम उसको पोर करके बेकिंग के लिए रख दें। तो आज हम लोग chocolate cupcakes बना रहे हैं। Cupcakes बनाने के लिए हमें इस तरीके का एक कप केक लाइनर चाहिए होगा। इसको muffin tray भी बोलते हैं। इसको हम ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। ऑयल से अच्छे से ग्रीस करने के बाद हम इसके अंदर पेपर कप्स रख देंगे। तो ये तो सेट हो गया है, लेकिन अब अगर आप लोगों के पास इस तरीके का कप केक लाइनर या फिर पेपर कप्स मौजूद ना हो तो आप किस चीज़ के अंदर cupcakes बना के तैयार कर सकते हैं। इस तरीके का कोई भी स्टील का ग्लास ले लें आप, उसको ऑयल की मदद से अच्छे से ग्रीस कर लें। अच्छे से ऑयल से ग्रीस करने के बाद हम इसके अंदर coco powder डालेंगे थोड़ा सा, और coco powder को अच्छे से पूरे ग्लास में अच्छे से लगा लेंगे। और लास्ट में एक्स्ट्रा coco powder glass से निकाल लेंगे और इसी तरीके से दूसरा ग्लास भी तैयार कर लेंगे। अब हम cupcake का बैटर बना के तैयार करेंगे। उसके लिए हम एक कप पानी ले लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे वन थर्ड कप ऑयल। कोई सा भी ऑयल लें लेकिन उसमें स्ट्रॉन्ग स्मेल ना हो। One tablespoon vinegar, one teaspoon instant coffee powder, one egg यानी कि एक अंडा डाल देंगे इसमें। और अब इस सब चीज़ों को अच्छे से आपस में मिक्स कर लेंगे। अब हम एक बोल ले लेंगे, इसमें ऐड करेंगे 1.5 कप ऑल पर्पस flour यानी कि एक और आधा कप मैदा।
Three fourth cup powdered sugar यानी सिंपल जो सफ़ेद चीनी होती है उसको आप ग्राइंडर में पीस लें। थ्री फोर्थ कप का मतलब होगा कि आप एक कप के चार हिस्से करें, उसके तीन हिस्से ले लें और एक हिस्सा निकाल दें। Half cup cocoa powder, half teaspoon salt. Salt से हमारे केक का फ्लेवर बहुत ज़्यादा इन्हेंस होगा। वन टीस्पून baking soda और अब इस सबको अच्छे से छान लेंगे। तो देखिए मैंने सब कुछ अच्छे से छान लिया है। अब हम इस सबको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम अपने वेट इंग्रेडिएंट्स ले लेंगे और तमाम एक साथ इसमें डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको ले लेंगे और सेट किए हुए कपकेक लाइनर और ग्लास में हम इसको डाल देंगे। तो हम इसको तकरीबन थ्री फोर्थ तक फिल करेंगे। अब ये जो ग्लास वाले कपकेक्स हैं इसको मैं अवन में बेक करूँगी। तो अवन में बेक करने के लिए मैंने अवन को पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से 200 डिग्री सेल्सियस पे प्रीहीट कर लिया है। और प्रीहीट किए हुए अवन में हम केक को बेक कर लेंगे थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स के लिए, ये अच्छे से बेक हो जाएगा। तो कढ़ाई अच्छे से प्रीहीट हो चुकी है। एकदम गर्म कढ़ाई में हम इसको बेक करेंगे फोर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो bakers तकरीबन फोर्टी मिनट्स हो चुके हैं, कप केक्स को चेक कर लेंगे। एक स्कीवर या लकड़ी के टूथपिक की मदद से हम इसके अंदर स्कीवर को डालेंगे और वो अगर क्लीन बाहर आए लाइक दिस, कोई बैटर नहीं लगा हुआ, इसका मतलब है कि केक जो है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है।
केक को निकाल लेंगे। तो जब तक केक जो है वो रूम टेम्परेचर पे आ रहा है तब तक हम कप केक्स की फ्रॉस्टिंग तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हम एक बोल ले लेंगे, इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम्स बटर। बटर जो है वो अनसॉल्टेड होना चाहिए। बटर जो है वो रूम टेम्परेचर पे है और अब हम एक विस्क की मदद से बटर को अच्छे से विस्क कर लेंगे। तो देखिए मैंने बटर को थोड़ा सा विस्क कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 cup icing sugar. Icing sugar जो होती है वो बिल्कुल फाइन पाउडर चीनी होती है। अगर आप लोगों को आइसिंग शुगर ना मिले तो आप बिल्कुल फाइन ग्राइंडर में चीनी को पीस के पाउडर बना लें और उसको अपनी फ्रॉस्टिंग में इस्तेमाल करें। 1 कप चीनी को हम 3 हिस्से में इसमें शामिल करेंगे। पहले एक हिस्सा डालेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लास्ट में हम इसके अंदर पूरा 1 cup icing sugar डाल लेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 cup cocoa powder, half teaspoon vanilla essence और अब हम इस सबको तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से विस्क कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से विस्क कर लिया है। हमारी Buttercream जो है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब हम इसको कप केक्स पे लगाने के लिए एक स्टार नोज़ल ले लेंगे। एक पाइपिंग बैग के अंदर स्टार नोज़ल को डालेंगे, इसके अंदर फ्रॉस्टिंग को डालेंगे। ये डिस्पोजेबल पाइपिंग बैग मैंने लिए हैं, ये इजीली आपको किसी भी प्लास्टिक शॉप से या फिर सुपरमार्केट से मिल जाएंगे। तो मेरे प्यारे bakers, मेरे कप केक्स जो है वो रूम टेम्परेचर पे आ चुके हैं। अब हम इसके ऊपर आइसिंग लगा लेंगे। तो इस तरीके से देखिए आइसिंग लगाएंगे हम। कभी भी गर्म केक के ऊपर आइसिंग नहीं लगा सकते हम, क्योंकि गर्माइश जो केक की होगी वो हमारी आइसिंग को मेल्ट कर लेगी। तो कभी भी आप गर्म केक पे आइसिंग मत लगाइएगा, उसको पहले रूम टेम्परेचर पे आने दीजिएगा।
अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। देखिए कितना ज़बरदस्त सा हमारा Cupcake तैयार हुआ है। बच्चों को कपकेक्स बहुत ही पसंद होते हैं, तो आपके अराउंड जितने भी किड्स हैं उन लोगों के लिए आप ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान और मज़ेदार रेसिपी मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ। अगर आप लोगों को ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।